नमस्कार, दूरदर्शन के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। परीक्षाओं का नाम आते ही विद्यार्थियों के मन मस्तिष्क की क्या स्थिति होती है, ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। परीक्षा का नाम ही तनाव उत्पन्न करने के लिए काफ़ी है और ये स्थितियाँ पिछले दो दशक में बहुत तेज़ी से बदली हैं। एक दौर वो भी हुआ करता था जब परीक्षाओं को बहुत सामान्य साधारण तरीके से लिया करते थे। यहाँ तक स्थितियाँ रहती थी कि जब बच्चों की परीक्षाएँ होती थी खासतौर पर, तो माता-पिता उससे भी एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि अनभिज्ञ रहते थे। लेकिन अब आज के इस दौर में, और ये कहें कि प्रतिस्पर्धा के दौर में, जब परीक्षाएँ प्रारंभ होने लगती हैं उसके एक महीने पहले से विद्यार्थियों पर तो दबाव रहता ही है, साथ ही अभिभावक भी एक अजीब से माहौल में अपने आप को पाते हैं। परीक्षाओं में तनाव प्रबंधन और नई शिक्षा नीति, इस विषय पर चर्चा करने के लिए आज हमारे स्टूडियो में पधारी हैं डॉक्टर प्रोफेसर रेणु जोशी। रेणु जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार।
डॉक्टर रेणु जी जोशी एक निजी महाविद्यालय में प्राचार्य हैं। इसके पहले आपने लंबे समय तक एक इंजीनियरिंग कॉलेज में भी आप प्राचार्य रही हैं, शिक्षाविद हैं, लंबे समय से शिक्षा के क्षेत्र में आप कार्यरत हैं। रेणु जी, सबसे पहले जानकारी आपसे ये चाहेंगे कि खासतौर पर इस दौर में जो परीक्षा को लेकर इतना तनाव लगता है, उसका सबसे महत्वपूर्ण, सबसे प्रमुख कारण किसे मानती हैं?
सबसे महत्वपूर्ण कार्य मैं ये मानती हूँ कि हर अभिभावक ये चाहता है कि मेरा बच्चा टॉप करे, मेरा बच्चा 99% लाए, 100% लाए हर सब्जेक्ट में, जो कि संभव नहीं है। और इसी माता-पिता की महत्वाकांक्षा और अपेक्षाओं को पूरा नहीं करने का डर बच्चों में तनाव पैदा करता है। या उनकी खुद की भी कभी-कभी एक्सपेक्टेशंस होती हैं अपने आप से, वो निश्चित कर लेते हैं कि किसी विशेष विश्वविद्यालय में या किसी विशेष इंस्टीट्यूट में उनको प्रवेश लेने के लिए इतने मार्क्स चाहिए होंगे, 98% मार्क्स चाहिए, तो वो अपना खुद अपनी एक परसेंटेज का निर्धारण कर लेते हैं, तो वो भी एक तनाव का कारण होता है। कभी-कभी किसी वजह से पूरे साल अगर ढंग से पढ़ाई नहीं कर पाए तो टाइम कंस्ट्रेंट की वजह भी एक तनाव का कारण होती है।
हम्म, हम्म।
फिर हमारी सोसाइटी की एक्सपेक्टेशंस, टीचर्स की एक्सपेक्टेशन, इन सारी एक्सपेक्टेशंस को फुलफिल करने का छात्रों पे बहुत दबाव रहता है परीक्षा के टाइम पे।
जी।
तो मुझे लगता है कि ये कुछ कारण हैं जिनकी वजह से बच्चे तनाव में हैं आजकल।
तो रेणु जी का कहना है कि अपेक्षाएँ जो है वो तनाव का मूल कारण है। वो अपेक्षा चाहे विद्यार्थी की स्वयं से हो बहुत अधिक अंक लाने की, या माता-पिता की जो अपेक्षाएँ रहती हैं, समाज की रिश्तेदारी में जो बातें होती हैं, आस पड़ोस में बातें होने लगी हैं कि पड़ोस में बच्चे के कितने प्रतिशत अंक आए हैं तो इतने आने चाहिए, उससे अधिक आने चाहिए। लेकिन मुझे लगता है कि हर एक विद्यार्थी अपने आप में विशिष्ट होता है, हर एक विद्यार्थी यूनिक होता है और उसका आकलन परीक्षा में आने वाले अंकों के आधार पर नहीं किया जा सकता, क्योंकि कोई व्यक्ति पढ़ने में, याद करने में बहुत अच्छा हो सकता है, हो सकता है दूसरे विद्यार्थी के पास कोई उससे अच्छी दूसरी स्किल हो सकती है। इसलिए जीवन केवल परीक्षा के इर्द गिर्द नहीं है, जीवन बहुत बड़ा है, जीवन बहुत विराट है। रेणु जी, आपसे चर्चा ये भी करना चाहेंगे कि ये जो आज हम कार्यक्रम भी कर रहे हैं, ये स्थिति है, और आज के दो दशक पहले, तीन दशक पहले की जब परीक्षाओं की हम बात करते हैं, जैसा मैं प्रारंभ में कह भी रहा था, कब परीक्षाएँ आई और कब बीत गई, न पेरेंट्स को पता होता था और न ही विद्यार्थी इतना तनाव लेते थे। मुझे याद आता है बचपन में जब परीक्षाएँ होती थी तब भी दिनचर्या उसी प्रकार की रहती थी जैसी बाकी शेष दिनों में होती थी। क्या लगता है पिछले दो दशक में ये जो तनाव परीक्षा का और तनाव के कारण स्ट्रेस, डिप्रेशन और आगे बढ़ते हैं तो आत्मघाती विचार तक आने लगते हैं विद्यार्थियों के, इसका क्या कारण मानते हैं? दो दशक में क्या बड़ा परिवर्तन हुआ?
हाँ, वही एक्सपेक्टेशंस हैं। हर पेरेंट्स अपने बच्चों को डॉक्टर बनाना चाहते हैं, आईएएस बनाना चाहते हैं, आईपीएस बनाना चाहते हैं, जबकि हमारे दौर में ऐसा नहीं हुआ करता था। पेरेंट्स को पता था जो बच्चा पढ़ेगा उसको नौकरी मिल जाएगी, जो नहीं पढ़ेगा वो अपनी स्किल के हिसाब से कुछ ना कुछ कर कर ही लेगा। चाहे अगर वो एक फार्मर के परिवार से है तो कृषि में कुछ कर लेगा, अगर बिजनेस फैमिली से है तो बिजनेस में कंट्रीब्यूट कर देगा। तो इस तरह से माँ बापों को विशेष चिंता नहीं रहती। अभी हर पेरेंट्स बच्चे को टॉप मोस्ट प्रोफेशन में डालना चाहता है, जो कि एक पॉसिबल नहीं है कि जैसा आपने बताया कि हर बच्चे में एक विशिष्ट प्रतिभा है, तो हर बच्चा डॉक्टर नहीं बन सकता, हर बच्चा इंजीनियर नहीं बन सकता, किसी में म्यूज़िक की अगर विशेषता है तो आजकल इतना स्कोप है कि बच्चा संगीत को भी अपना करियर बना सकता है और फैशन डिज़ाइनिंग को भी अपना करियर बना सकता है।
हम्म। जी। जी।
इवन फूड इंडस्ट्री में भी इतने इनोवेशन होते हैं, तो इतना सारा वाइड स्कोप है।
हम्म हम्म।
लेकिन पेरेंट्स एक प्रोफेशन डिसाइड कर लेते हैं और फिर उनको लगता है कि उनका बच्चा यही करना चाहिए और उसके लिए फिर बहुत पैसा फीस उनको देनी पड़ती है।
हम्म
कभी-कभी मैं कुछ ऐसे लोगों को भी जानती हूँ जिन्होंने अपना घर तक गिरवी रख दिया कोचिंग दिलाने के लिए।
हम्म हम्म।
फिर वो बच्चे को बच्चे के ऊपर ये प्रेशर आ जाता है कि हमारे माँ बापों ने इतना फाइनेंशियल हमारे लिए वो क्राइसिस के दौर से गुजर रहे हैं तो हमें कर गुजरना है। लेकिन चूँकि उसकी विशेषता कुछ और है और वो अगर वो नहीं कर पा रहा है तो फिर वो बहुत तनाव में आता है और यही तनाव की स्थिति आगे चल के स्ट्रेस में बदल जाती है और फिर वो कभी-कभी बच्चा इतना हेल्पलेस महसूस करने लगता है कि वो फिर आत्मघाती विचार उसको आते हैं और वो सुसाइडल अटेम्प्ट्स की ओर अग्रसर हो जाता है, क्योंकि वो अपना पेन किसी से शेयर नहीं कर पाता है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म।
उसके पास कोई एग्जिट नहीं है कि किससे वो अपनी बात शेयर करे, क्योंकि ऑलरेडी माता-पिता उस पर इतनी एनर्जी, टाइम और फाइनेंस पैसा खर्च कर चुके हैं, तो उसको लगता है कि अब यही बनना है या नहीं कुछ करना है, तो उसको फिर वो एस्केप लगता है कि शायद सुसाइड करके ही इन सारी समस्याओं का अंत हो जाएगा। फिर दूसरी बात, कुछ आजकल पहले हमारे यहाँ एक पूरा सामूहिक पारिवारिक का संगठन था, तो बच्चा अगर कोई बात पेरेंट्स से नहीं कह पाता था तो अपने दादा दादी से शेयर कर लेता था, अपने भाई बहनों से शेयर कर लेता था।
हम्म हम्म। जी।
अभी आजकल न्यूक्लियर फैमिलीज़ हैं जहाँ पे बच्चा बहुत अकेला है। माँ बाप चूँकि बच्चे को पढ़ाने के लिए बाकी भी उनको करने के लिए दोनों माँ बाप प्रोफेशंस में हैं, उनके पास समय नहीं है, तो बच्चे के पास कोई शेयरिंग पार्टनर नहीं है, तो इस वजह से कभी कभी वो इस तरह के कदम उठा लेते हैं।
हम्म हम्म। बहुत महत्वपूर्ण बात कही डॉक्टर रेणु जी ने कि एक तो जो एकल परिवार बढ़े हैं उसमें कहीं ना कहीं सामूहिकता का भाव उतना नहीं रह गया है जिस तरीके से संयुक्त परिवार हुआ करते थे, एक एक परिवार में पंद्रह बीस लोग होते थे, तो विद्यार्थी बच्चा किसी न किसी से अपने मन की बात कह लेता था तो मन थोड़ा हल्का हो जाता था। कहीं यदि लगता था कि कोई बच्चा स्ट्रेस में है, डिप्रेशन में है, तो उनके परिवार के बाकी के अन्य लोग उनसे बात करते थे, स्थिति समझते थे। लेकिन अब जिस तरीके से हॉस्टल्स का चलन है, विद्यार्थी जो है वो परिवारों से अलग हैं और परिवार भी यदि हैं तो अधिकांश परिवार एकल परिवार हैं, इसके कारण भी बड़ी समस्याएँ बढ़ने लगी हैं। लेकिन इसके मूल में जो एक बात निकल कर आ रही है वो कहीं ना कहीं आ रही है अपेक्षाओं की। यदि माता-पिता की अपेक्षा अधिक है या विद्यार्थी खुद अपने आप वो अपेक्षाओं का बोझ लेने लगते हैं तो स्थितियाँ विकट होती हैं। अनेक मामलों में ऐसा भी देखने को मिला है कि जो अभिभावक हैं उन्होंने यदि अपने जीवन में अपने लिए कुछ मानदंड तय किए, अपने लिए कुछ गोल सेट किए और वो पूरा करने में यदि सफल नहीं हो पाते हैं तो कहीं ना कहीं अपनी संतान के माध्यम से उन सपनों को पूरा करने का जो वो ख्वाब देखते हैं उसका दबाव भी नई पीढ़ी पर आता है। इस बात से भी बचने की आवश्यकता है। रेणु जी, आपसे चर्चा ये करना चाहेंगे, ये तो कारण हो गए कि किस तरीके से स्ट्रेस बढ़ रहा है, किस तरीके से तनाव बढ़ रहा है। जानना ये चाहेंगे कि इस स्ट्रेस का मैनेजमेंट कैसे हो, इसका प्रबंधन कैसे हो, किस तरीके से वापस वही दौर आए, बच्चों के चेहरे पर परीक्षाओं में भी वही चहचहाहट, वही मुस्कुराहट दिखे।
हम्म। उसके लिए ये एक पूरा सिस्टम है जिसको काम करने की ज़रूरत है, जिसमें माता पिता हैं, इंस्टीट्यूट्स में टीचर्स हैं, और बच्चे को ये बताया जाने की आवश्यकता है कि आपको मार्क्स से ही जज नहीं किया जाएगा और ये एक परीक्षा है, ज़िंदगी के एक बहुत छोटा पार्ट है और ज़िंदगी में जो भी आप खुशी है, जो आप कुछ करना चाहते हो, हम आपके साथ हैं।
हम्म। हम्म।
आप इसको एक, आप अपने बेस्ट एफर्ट पढ़ाई करो, बेस्ट एफर्ट डालिए, और अगर आप अच्छा स्कोर नहीं कर पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, फिर हम आगे और प्रयत्न करेंगे। और नहीं तो ऐसे भी हमारी सोसाइटी में, हमारे सराउंडिंग में ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जी जो जिन्होंने ट्वेल्थ क्लास में फेल हो गए, लेकिन वो आज आईएएस हैं, आईपीएस हैं, मैं इंजीनियरिंग में थी तो बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बहुत अच्छे मार्क्स नहीं ला पाए। सिविल इंजीनियरिंग की अगर मैं बात करूँ, उनको कोई नौकरी नहीं मिल पाई क्योंकि वहाँ क्राइटेरिया है आपको फर्स्ट डिवीज़न आना चाहिए।
जी।
तो आज वो बच्चे बड़े बड़े बिल्डर हैं और उनकी जॉब नहीं लग पाई तो वो आज मल्टीनेशनल कंपनी खुद चला रहे हैं और उन्होंने बहुत सारे लोगों को एम्प्लॉयमेंट दे रखा है, देने वाले हो गए।
वो जेब जॉब देने वाले हो गए, जॉब नहीं मिला तो क्या?
हाँ, तो परीक्षाओं के आधार पर हमको बच्चे को ये बताना पड़ेगा कि तो हमारे लिए तुम सबसे इम्पोर्टेंट हो।
हाँ। हम्म।
आप आपके मार्क्स और आपकी कोई भी जो सफलताएँ हैं वो सेकेंडरी हैं हमारे लिए। आप आपकी खुशी, आपकी विलिंगनेस हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जो भी करोगे अनकंडीशनल हम आपको उसमें सपोर्ट करें और हम आपकी हैप्पीनेस हमारे लिए सबसे ज़्यादा मैटर करती है। ये हमें बच्चों को कम्युनिकेट करते रहना पड़ेगा।
तो हमें बच्चों को ये कम्युनिकेट करना पड़ेगा कि बच्चों की खुशी उससे बड़ी कोई चीज़ नहीं है। अंक चाहे नब्बे प्रतिशत से ऊपर आए या फिर साठ प्रतिशत से कम आए, यदि व्यक्ति है तो वो लगातार प्रयास कर सकता है। जैसे हम अनेक बार चर्चाओं में बात करते हैं कि जब कोई चींटी दीवार पर चढ़ती है, अनेक बार चढ़ती है, गिरती है, फिर चढ़ती है, फिर गिरती है, प्रयास करते रहना चाहिए। जीवन में सकारात्मकता का भाव ये बना रहना चाहिए, निराशा का भाव नहीं आना चाहिए और अपेक्षाएँ भी इतनी अधिक नहीं होनी चाहिए। ठीक है, अपना प्रयास पूरा करें, अपना हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करें, लेकिन जिस तरीके से हमारे यहाँ कहा जाता है कि कर्मण्यवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन, गीता में भगवान श्री कृष्ण कहते हैं कर्म किए जाओ, फल की चिंता मत कीजिए, परिणाम क्या आएगा, अंक कैसे आएंगे, जैसे आएंगे वैसा ठीक है। क्योंकि जीवन का नाम केवल एक आपकी एक वर्ष की परीक्षा नहीं है, जीवन का नाम केवल आपने जो सेट किया है केवल वही नहीं है, क्योंकि आप उस परीक्षा के माध्यम से हो सकता है जीवन में एक स्थान बना जाए, लेकिन ये भी विचार कर सकते हैं कि इस दुनिया में तमाम बड़े लोग, तमाम सफल लोग क्या केवल एक उसी प्रोफेशन में हैं? शायद नहीं, क्योंकि हर एक व्यक्ति की, जैसा मैं कह रहा था, अपनी विशिष्टता होती है। और इस चर्चा में डॉक्टर रेणु जी ने भी जैसे कहा कि अब इस बदलते दौर में, इस प्रतिस्पर्धा के दौर में नए-नए अवसर बहुत खुल गए हैं। फूड इंडस्ट्री की इन्होंने बात की, टेक्नोलॉजी नई आ गई है, नई टेक्नोलॉजी के कारण नए-नए अनेक प्रकार के रोजगार सृजित हो रहे हैं। व्यक्ति चाहे संगीत में हो, कला के किसी क्षेत्र में हो, खेल में हो, अपना कैरियर बना सकता है। और तो और व्यक्ति के पास में यदि अच्छी भाषण कला है, वक्तृत्व कला है, उसके माध्यम से भी वह जीविकोपार्जन कर सकता है। बहुत नए-नए आयाम जीवन में रोजगार के लिए ये नित नए हम देख ही रहे हैं। रेणु जी, आपसे चर्चा करेंगे जिस तरीके से हमने परीक्षाओं में तनाव की बात की, उसके प्रबंधन की बात की, नई शिक्षा नीति को लेकर हम चर्चा करना चाहेंगे कि नई शिक्षा नीति में बहुत सारी बातें नई आई हैं। सबसे पहले तो उसमें जानकारी ये चाहेंगे कि आखिर ये नई शिक्षा नीति बनी कैसे है, किस किस का कैसा इसमें योगदान रहा है।
देखिए, जैसे परिवर्तन सृष्टि का नियम है, उसी तरह से शिक्षा नीति। हमारी जो पहली शिक्षा नीति जब लागू की गई थी तो 1968 में की गई थी।
जी।
उसके बाद उसको 1986 में हम दूसरी शिक्षा नीति हमने लागू की।
और उसके बाद फिर 92 में कुछ थोड़े परिवर्तन हुए, लेकिन विशेष नहीं। अब चौंतीस साल बाद ये देखा जाने लगा कि अभी जो हमारी शिक्षा नीति थी वर्तमान में वो कुछ प्रभावहीन हो रही है।
हम्म।
वर्तमान परिप्रेक्ष्य में हमारी चीज़ें बदल गई हैं, टेक्नोलॉजी बदल गई है, अब ग्लोबलाइजेशन हो गया है, हमको इंटरनेशनली भी कॉम्पीट करना होता है। तो ये सब सोच के एम एच आर डी ने 2019 में एक ड्राफ्ट तैयार किया नई शिक्षा नीति का, जिसका जिस जो हमारे पूर्व इसरो के पूर्व चीफ श्री के कस्तूरी रंगन साहब थे, उनकी टीम थी, विशेषज्ञों की टीम, शिक्षाविदों की टीम के साथ उन्होंने पूरा ड्राफ्ट तैयार किया।
हम्म।
फिर उसको उन्होंने सबके लिए ओपन भी किया, सारे सबसे सजेशंस लिए इंडस्ट्री से, एकेडमिशियन से और एडमिनिस्ट्रेशन से, और फिर उनको इनकॉर्पोरेट करके two thousand twenty twenty nine twenty nine जुलाई को नए जो शिक्षा नीति थी उसको हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी की अध्यक्षता में पूरे कैबिनेट ने उसको अप्रूवल दे दी।
जी।
तो इस तरह से नई शिक्षा नीति लागू हुई, जिसमें उन पूरे जो भी हम जहाँ जो हमारी पुरानी शिक्षा नीति में वीकनेसेस थी उन सबको ओवरकम करके सकारात्मक परिवर्तन किए गए।
तो नई जो शिक्षा नीति है उसके निर्माण में निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए हजारों लोगों के, हजारों विशेषज्ञों के सुझाव तो लिए ही गए हैं। इसके अलावा समाज जीवन के अलग-अलग जो क्षेत्र हैं, उनके जो प्रमुख लोग हैं, प्रमुख वर्ग हैं, उनसे भी सुझाव मांगे गए कि आखिर देश की नई शिक्षा नीति हो तो उसमें क्या कुछ नई चीज़ें होनी चाहिए। विशेषज्ञों का कहना है कि इस नई शिक्षा नीति में भारत और भारतीयता का विचार वो बढ़ रहा है और बढ़ना भी चाहिए, क्योंकि शिक्षा एक ऐसा माध्यम है जिसके माध्यम से आप नए नागरिक तैयार करते हैं देश के लिए, और उन नागरिकों में किस प्रकार का भाव है, देशभक्ति का कैसा भाव है, इस राष्ट्र को आगे ले जाने के लिए किस प्रकार की जिजीविषा का आप निर्माण करना चाहते हैं, ये बहुत कुछ शिक्षा नीति पर निर्भर करता है। शिक्षा नीति ये तय करती है कि आने वाली भावी पीढ़ी का स्वाभिमान किस प्रकार से हिलोरे लेने वाला है, उनके पूर्वज किस प्रकार के थे, हमारा इतिहास कैसा है, हमारा विज्ञान कैसा है, इतिहास हमारा है संबल, विज्ञान हमारा है भुजबल। इस प्रकार का भाव यदि नई शिक्षा नीति नए विद्यार्थियों में जागृत करती है तो निश्चित रूप से भविष्य बहुत शुभ होने वाला है। रेणु जी, चर्चा को आगे बढ़ाते हुए जानकारी ये चाहेंगे कि नई शिक्षा नीति में जैसे प्रारंभिक स्तर पर तो बहुत कुछ परिवर्तन किए गए हैं, प्राथमिक शिक्षा मातृभाषा में देने की बात है, पैटर्न में कुछ परिवर्तन है। चूँकि आप लंबे समय से उच्च शिक्षा से जुड़ी हुई हैं, आपसे जानकारी ये चाहेंगे कि उच्च शिक्षा को लेकर क्या कुछ नई बातें इस नई शिक्षा नीति में आई हैं।
उच्च शिक्षा को लेकर एक तो हमारा जो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशो है उसको बढ़ाने की बात की गई है, जो 2019-20 तक 27.1 परसेंट है, उसको 2035 तक 50 परसेंट लाने का हमने टारगेट रखा है नई शिक्षा नीति में।
जी।
3.5 करोड़ एडिशनल सीट्स बढ़ाने की बात हुई है हायर एजुकेशन में। हर डिस्ट्रिक्ट लेवल पे हायर एजुकेशन खोलने का प्रावधान रखा गया है, जिससे कि हर स्टूडेंट को उच्च शिक्षा का लाभ मिल सके। फिर अब अभी तक हमारी जो सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं, प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं, उनके अपने सबके अलग अलग रूल्स रेगुलेशंस हैं। उसके लिए एक सिंगल रेगुलेटिंग अथॉरिटी का प्रावधान है, जो उच्च शिक्षा आयोग होगा, जो पूरे इंडिया के सभी शिक्षण संस्थान, सभी यूनिवर्सिटीज़, लॉ और मेडिकल को छोड़कर उनके गाइडलाइंस पर सबकी गाइडलाइंस सेम होंगी।
हम्म।
और इसी तरह से एक नेशनल एजुकेशन टेक्नोलॉजी फोरम की स्थापना की जानी है, जिसमें टेक्नोलॉजी के द्वारा हम शिक्षा में क्वालिटी लर्निंग को, असेसमेंट को, एडमिनिस्ट्रेशन को किस तरह से एनहेंस कर सकते हैं क्वालिटी को, इसके लिए सुझाव लिए जाएंगे और उनको इम्प्लीमेंट किया जाएगा।
हम्म। हम्म।
और उन क्षेत्रों में जहाँ पर स्टूडेंट्स अभी तक भी उच्च शिक्षा से लाभान्वित नहीं हो पा रहे हैं, उनके लिए डिजिटल कंटेंट तैयार कराने का प्रावधान है, डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर कराने का प्रावधान है। तो इस फोरम के तहत ऑनलाइन एजुकेशन पे भी बहुत फोकस किया जाएगा, जिससे कि जो बच्चे इन पर्सन मोड में नहीं पढ़ सकते, ऑफलाइन एजुकेशन नहीं ले सकते, उन तक ऑनलाइन एजुकेशन ले जाने को और उनको लाभान्वित करने को इंश्योर किया जाए। इसी तरह से रिसर्च एक्टिविटीज़ को, रिसर्च का एनवायरनमेंट डेवलप करने के लिए एक रिसर्च नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जानी है, जो कि हायर एजुकेशन में एक रिसर्च एनवायरनमेंट क्रिएट करेंगे, रिसर्च एक्टिविटी को सपोर्ट करेंगे, उनको मेंटर करेंगे। इसी तरह से जेंडर जेंडर इक्वलाइजेशन फंड का स्थापना होनी है, जिसमें कि गर्ल्स के लिए एक ऐसा, गर्ल्स के लिए और जो थर्ड जेंडर स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट किया जाए जो इक्विटेबल हो, फेयर क्वालिटी उनको प्रोवाइड की जाए, इस तरह का प्रावधान उसमें किया गया है। तो इस तरह से सारे ही हमारे स्टूडेंट्स के को लाभान्वित करने का इसमें पूरा प्रावधान किया गया है। और अभी बहुत अच्छी बात मैं आपसे कहूँ, जो अभी प्रेजेंट स्टूडेंट काफ़ी इस बात को लेकर उनके उनको चुनौतियों का सामना करना पड़ता है।
जी।
अगर जैसे इंजीनियरिंग में अगर कोई बच्चा ने तीन साल कंप्लीट कर लिए और अगर किसी कारण से वो चौथा साल कंप्लीट नहीं कर पाया तो उसको कोई डिग्री नहीं मिल पाती है और वो बारहवीं तक पास ही माना जाता है।
ठीक बात है।
लेकिन नई शिक्षा नीति में जो अंडर ग्रेजुएट कोर्सेज हैं वो तीन या चार साल के होंगे, जिसमें अगर बच्चे ने प्रथम वर्ष कंप्लीट कर लिया तो उनको सर्टिफिकेशन मिलेगा, दो साल कंप्लीट करने के बाद उनको डिप्लोमा, तीन साल कोर्स करने के बाद उनको डिग्री, और चौथा साल अगर वो कंप्लीट करते हैं तो बैचलर विद रिसर्च की डिग्री उनको दी जाएगी।
जी। जी। हम्म।
तो इससे बच्चों को मल्टीपल एंट्री और मल्टीपल एग्जिट का समाधान मिलेगा, प्रावधान मिलेगा। और एक बच्चों के लिए एक डिजिटल एकेडमिक बैंक की भी स्थापना की जाएगी, जिसमें अगर बच्चा कहीं एक साल पढ़ रहा है तो क्रेडिट जितने भी अर्न करेगा वो उसके उसमें एकेडमिक क्रेडिट बैंक में जुड़ेंगे और अगर वो लेटरल एंट्री में कहीं दूसरे इंस्टीट्यूट में पढ़ने जाता है तो वो वहाँ से ट्रांसफ़र होकर नए इंस्टीट्यूट में चले जाएँगे।
जी।
बच्चे को एक ये भी सुविधा होगी कि वो एक साथ दो कोर्स परस्यू कर पाए।
हम्म।
तो एक कोर्स अगर वो कर रहा है और उसको बीच में ऐसा लगता है कि मुझे कोई एक साल का सर्टिफिकेशन या और कोई स्पेशलाइज्ड कोर्स करना है तो वो जा सकता है और एक एक समय अवधि में ब्रेक लेके और पुनः आके अपना पुराना कोर्स भी कंप्लीट कर सकता है। तो इस तरह की फ्लेक्सिबिलिटी जब बच्चों को मिलेगी तो मुझे लगता है कि बच्चों को तनाव भी कम होगा, उनके समय भी वेस्ट नहीं होगा और उनको उन जो उनकी मेहनत है उसका उनको अचीवमेंट्स मिलेंगे।
जी, तो डॉक्टर रेणु जी ने बहुत विस्तार से बताया कि उच्च शिक्षा में किस तरीके के परिवर्तन हो रहे हैं नई शिक्षा नीति के माध्यम से। इसमें बहुत महत्वपूर्ण बात यह है कि यदि आप एक बार एंटर कर जाते हैं किसी भी डिग्री के लिए, तो पहले सामान्यतः ये होता था कि तीन वर्ष की डिग्री है तो तीन वर्ष की पढ़ाई आपको पूरी करने के बाद ही डिग्री मिलेगी। लेकिन एक अच्छा प्रावधान ये हो गया कि यदि आपने एक वर्ष की पढ़ाई पूरी की है तो सर्टिफिकेट मिलेगा, दो वर्ष की पढ़ाई पूरी कर ली है तो आपको डिप्लोमा मिलेगा, तीन वर्ष की पढ़ाई पूरी हुई है तो डिग्री मिलेगी, और चार वर्ष की पढ़ाई पूरी हो गई है तो बैचलर डिग्री विद रिसर्च। बहुत अच्छा एक प्रकार से हम कह सकते हैं ये प्रावधान है, क्योंकि यदि आप एक बार एंट्री कर जाते हैं उस फील्ड में तो कुछ न कुछ डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट लेकर ही बाहर आने वाले हैं और उसका अपना एक महत्व होने वाला है। रेणु जी, ये तो बातचीत की हमने नई शिक्षा नीति के आधार पर परिवर्तन की। जिस तरीके से कार्यक्रम के प्रारंभ में हम परीक्षाओं के तनाव की बात कर रहे थे, क्या लगता है नई शिक्षा नीति में कुछ इस प्रकार के प्रावधान हैं, क्या कोई ऐसी बातें हैं जिनसे परीक्षाओं के समय होने वाले तनाव को भी कुछ कम किया जा सके?
हाँ बिल्कुल, क्योंकि अभी जो वर्तमान में हमारे शिक्षा नीति थी उसमें हमारे पास बहुत लिमिटेड चॉइसेस थी।
हम्म।
बच्चे को अगर कोई कोर्स करना है तो उसको एक बैच ऑफ सब्जेक्ट्स को पढ़ना ही रहता था, पढ़ना ही पड़ता था।
हम्म।
अब लेकिन उसके बाद मल्टी डिसिप्लिनरी चॉइसेस हैं, वो अपने अपने जिन सब्जेक्ट में उसकी रुचि है वो सब्जेक्ट चूज़ कर सकता है। तो उसमें डेफिनेटली जब उसको वो सब्जेक्ट नहीं पढ़ने पड़ेंगे जिनमें उनकी रुचि नहीं है तो उसका तनाव कम ही होगा।
हम्म।
फिर दूसरा, जैसे मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से आपको बताती हूँ कि कोई फादर अगर बैंगलोर में है और फिर उनका राजस्थान में ट्रांसफ़र हो जाता था, तो वो बच्चा जो बैंगलोर में उसने जो पढ़ाई की, क्योंकि वहाँ की यूनिवर्सिटी के अलग नियम होते थे, हमारी यूनिवर्सिटी के अलग नियम होते थे और हम उसको कहीं पे भी बीच में कोर्स में हम उसको एडमिशन नहीं दे पाते थे, तो उस बच्चे का साल वेस्ट हो जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो जब हमारी एक सिंगल रेगुलेटरी अथॉरिटी होगी, सब सारे विश्वविद्यालयों में सेम नियम और नीतियाँ होंगी, तो बच्चों को ये लॉसेज नहीं होंगे।
हम्म।
बच्चा कहीं पे भी इंडिया में जाके अपनी पढ़ाई कंटिन्यू कर पाएगा। तो इससे भी एक परीक्षा का तनाव बच्चों में कम होगा।
हम्म।
जो मैंने आपको बताया कि मल्टीपल एंट्री और एग्जिट होंगे, वो भी बच्चों के लिए बहुत रिलैक्सिंग होंगे, क्योंकि वो जब चाहें कोई कोर्स कर सकते हैं।
जी।
अभी भी हमारे पास कुछ बच्चे ऐसे आते हैं जो डिग्री कोर्स कर रहे हैं, लेकिन उनका कहीं गवर्नमेंट के किसी स्पेशलाइज कोर्स में हो गया तो वो अभी नहीं कंटिन्यू कर पाते थे, क्योंकि बीच में या तो डिग्री कर सकते हैं या वो कोर्स कर सकते हैं।
हाँ।
लेकिन दो ड्यूअल डिग्री के प्रावधान होने से अब वो रिलैक्स होके अपने दोनों कोर्स को परस्यू कर सकते हैं without waste of time, energy and money.
तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि जो नए प्रकार के कोर्सेज आ रहे हैं, नए तरीके से आ रहे हैं, उनके माध्यम से अनेक विकल्प विद्यार्थियों को मिल रहे हैं और अनेक विकल्प जब मिल रहे हैं तो निश्चित रूप से उनका तनाव कम होना ही है। साथ ही एक बहुत महत्वपूर्ण बात यह भी है कि इस नई शिक्षा नीति में जिस तरीके से कौशल विकास की बात की जा रही है, स्किल डेवलपमेंट की बात की जा रही है, पढ़ाई के साथ साथ ही विद्यार्थी के जीवन में कोई ना कोई एक विधा, कोई ना कोई एक कला ऐसी जो विकसित की जाएगी और उसके आधार पर वो विद्यार्थी अपना जीविकोपार्जन भी कर सकता है। तो ये भी कहा जा सकता है कि इस नई शिक्षा नीति के माध्यम से बहुत हद तक रोजगार की जो समस्या है उसका निराकरण भी हो जाएगा और जब रोजगार की समस्या का निराकरण हो सकता है तो बहुत सारा तनाव अपने आप दूर हो जाता है। कार्यक्रम रेणु जी हमारा अंतिम चरण में है, आपसे जानना ये चाहेंगे कि नई शिक्षा नीति के ऐसे कौन से प्रमुख सकारात्मक पक्ष हैं जिनको देखकर आपको लगता है कि नहीं वास्तव में ये बहुत क्रांतिकारी परिवर्तन लाने वाले हैं।
एक तो जैसे कि नई शिक्षा नीति में इंटर्नशिप को बहुत महत्व दिया है कि जो आपने पढ़ाई की है उसको आप प्रैक्टिकल फील्ड में जाकर इम्प्लीमेंट करें, तो उससे एक बच्चे का प्रैक्टिकल उसको नॉलेज मिलेगी और उसको अपना थ्योरी को इम्प्लीमेंट कर पाएगा, तो उसको जॉब लेने में बहुत आसानी रहेगी। दूसरा, जैसा आपने कहा स्किल, आज एक इंजीनियरिंग का बच्चा एक डांस एंड थिएटर भी साथ साथ कर पाएगा। तो ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जो इंजीनियर हैं लेकिन आज वो अपना करियर डांस में बनाना चाहते हैं या फिल्म मेकिंग में बनाना चाहते हैं या एज एन एक्टर वो खुद बनना चाहते हैं। इसके एग्जाम्पल भी हैं हमारे यहाँ। तो आज वो बच्चा दोनों चीज़ एक साथ कर पाएगा, अभी तक ऐसा नहीं हो पाता था। तो ये एक बच्चों के लिए एक बहुत आने वाला बच्चा, इस नीति के तहत मुझे लगता है कि आने वाला जो भविष्य है बच्चों के लिए बहुत ही सुनहरा होगा और उनको ये आ, किसी भी रैट रेस का हिस्सा नहीं बनना पड़ेगा और वो खुद अपनी हॉबी जिसमें उनका इंटरेस्ट है उसको, उसकी स्किल को सीख के उसको एज ए प्रोफेशन वो आगे कैरी कर पाएंगे और उसमें अपना भविष्य बना पाएंगे। तो मुझे लगता है कि फिर बच्चों का पूरा आने वाला भविष्य सुनहरा और खुशहाल भी होगा।
चलते चलते आपसे एक संदेश लेना चाहेंगे दर्शकों के लिए कि परीक्षाओं के तनाव से किस प्रकार से बचें, क्या करें क्या नहीं करें।
परीक्षा के तनाव से चूँकि अब परीक्षाएं चल ही रही हैं तो सबसे पहले तो हम शेड्यूल करें कि बचे हुए टाइम में अगर हमारे दो पेपर्स के बीच में गैप है तो उस उसके बीच में हम अपने कोर्स को छोटे छोटे पार्ट्स में बांटकर उसको रिवाइज़ करने की कोशिश करें और अपनी जो नेचुरल आपका जो डेली रूटीन है उसी पे ही रहें। कई बच्चे ऐसा ना करें कि रात भर सोए नहीं और सुबह एग्ज़ाम देंगे, तो ऐसा नहीं। अपनी पढ़ाई के दौरान छोटे छोटे ब्रेक्स लें, क्योंकि हमारे माइंड की रिटेन करने की भी एक कैपेसिटी है। तो आपको जो भी अच्छा लगता है, पेरेंट्स से बात करें, म्यूज़िक सुनें, गार्डन में घूमें, इस तरह से आप ब्रेक करके अपने माइंड को फ्रेश कर सकते हैं। और हेल्दी फूड खाएंगे तो हेल्दी, अगर आप हेल्दी फूड खाएंगे तो आप एनर्जी एनर्जेटिक फील करेंगे और आप अच्छा एग्ज़ाम दे पाएंगे। तो और और अपने जो भी अपने फ्रेंड से बात करें, उनसे ग्रुप डिस्कशन करें, शेयर करें, तो उससे आपका मानसिक तनाव भी दूर होगा और आप अच्छे से प्रिपेयर कर पाएँगे। और कुछ आजकल ब्रीदिंग एक्सरसाइज भी बहुत वर्क करती हैं, पॉजिटिव थिंकिंग भी बहुत वर्क करती है। सुपर ब्रेन योगा का मैंने देखा है कि काफ़ी अच्छे उसके सकारात्मक रिजल्ट हैं। तो ये छोटी-छोटी ब्रीदिंग एक्सरसाइज करके भी आप अपने फोकस और अपने रिटेंशन और मेमोरी पावर को बढ़ा सकते हैं। तो मुझे लगता है कि छोटे-छोटे टिप्स करके हम एक अच्छा परीक्षा का प्रबंधन कर सकते हैं और अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकते हैं।
डॉक्टर रेणु जी, आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने तमाम सवालों का बहुत सहजता से, सरलता से आपने जवाब दिया, आपने समय दिया, आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और निश्चित रूप से हम कह सकते हैं कि परीक्षा का समय है, थोड़ा विकट ज़रूर लगता है, लेकिन छोटी-छोटी कुछ बातें जैसे डॉक्टर रेणु जी ने इस कार्यक्रम के दौरान कही, बहुत अधिक अपेक्षाओं का बोझ मत पालिए, जैसी सामान्य दिनचर्या है वो दिनचर्या रखिए, आहार अपना बहुत ठीक-ठाक रखना है और साथ में यदि ध्यान, आसन, प्राणायाम, कुछ शारीरिक गतिविधियां, कुछ खेलकूद ये लगातार चलते रहते हैं तो निश्चित रूप से जीवन बहुत हंसमुख रहने वाला है, जीवन बहुत सुनहरा रहने वाला है। और विद्यार्थियों से भी ये कहना चाहेंगे कि आप भी एक बात अवश्य गांठ बांध लीजिए कि आपके लिए और आपके अभिभावकों के लिए जीवन सबसे महत्वपूर्ण है। आपके अभिभावकों के लिए विद्यार्थियों की खुशी, उनके चेहरे की मुस्कुराहट, इससे बड़ी कोई अंक नहीं हो सकते। चाहे जितने अंक आए, हंसते रहिए, मस्त रहिए और परीक्षाओं की तैयारी आनंद के साथ करते हुए जीवन को आगे बढ़ाइए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इस कार्यक्रम को विराम देंगे। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Thank you. Thank you.